हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? सभी लोगों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। फ्रेंड्स, ये ना रात का समय है और हमने वहाँ दो दिन गुजारे थे, तो ये रात का समय है। वीडियो थोड़े से लेट हो रहे हैं, माफ़ करिएगा। तो क्योंकि वाईफाई का कनेक्शन मतलब नेटवर्क कनेक्शन नहीं होता है जहाँ पर शिव पुराण कथा होती है, क्योंकि जेमर वगैरह लगा दिए जाते हैं, नेटवर्क की प्रॉब्लम होती है थोड़ी सी, तो इसकी वजह से घर आने के बाद ही हम वीडियो अपलोड कर पा रहे हैं आपको। लेकिन हाँ, वहाँ की जो भी रौनक है वो हम आप तक शेयर कर पा रहे हैं। कैसी वहाँ की जो जगह थी वो आप देख लीजिएगा, कहीं पैर रखने की जगह नहीं है बिल्कुल भी। और रात में कितना सुंदर लग रहा है ये देखिए। यहाँ पर बाबा का ये जो हो रहा है रुद्राक्ष महोत्सव वो है। और मैं वॉइस ओवर इसलिए कर रही हूँ क्योंकि गाना बज रहे हैं, इसकी वजह से मैंने वॉइस ओवर किया है। और यहाँ पर जो लोग सोने वाले हैं वो सो गए हैं, जो भक्त सेवा करने वाले वो सेवा कर रहे हैं, जो लोग अपने जगह नहीं मिल रही है वो लोग अपनी जगह ढूंढ रहे हैं, जाने वाले जा रहे हैं, सब अपने अपने काम में व्यस्त हैं। और यहाँ पर देखिए बिल्कुल भी पैर रखने की जगह नहीं है कि कहीं पर भी बैठ जाओ। और जगह जगह पर सफाई कर्मी लगे हुए थे, मतलब सफाई कर्मी ऐसा नहीं है कि कोई अलग से आया हो, लेकिन कैसा लोगों में आस्था थी कि वहाँ पर साफ सफाई रख रहे थे। कोई पानी पी के बोतल फेंक रहा था, कोई कुरकुरा चिप्स के रैपर फेंक रहा था, तो सब अपने अपने आस्था के साथ काम कर रहे थे। बहुत ही भव्य नज़ारा था, ऐसा लग रहा था कुंभ है। और कुंभ मैंने कभी देखा नहीं है, बस सुना है, मोबाइल में देखा है, टीवी में देखा है, लेकिन यहाँ साक्षात ऐसा लग रहा था कि हाँ ये कुंभ है। और जिधर देखो उधर हर हर महादेव, जिधर भी देखो हर हर महादेव का ही नारा लग रहा था। बहुत ही अच्छा और बहुत ही सुंदर दृश्य था। ऐसा लग ही नहीं रहा था कि आ, मतलब हम कहीं दूसरी जगह पर हैं, ऐसा लग रहा था कि हम स्वर्ग में हैं। जो स्वर्ग होता है ना, इतना ही सुंदर होगा। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ भगवान की बातें हो रही थी, भगवान सिर्फ और सिर्फ महादेव की बातें, हर हर महादेव, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। अगर कुछ हाथ पैर किसी के अगर लग भी जा रहा था ना, जैसे हल्के से टच भी हो रहा था ना, तो लोग उसको श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलकर छोड़ देते थे। कुछ भी नहीं बोलना किसी को। और कोई ऐसा भी नहीं था कि लड़ाई झगड़ा भी जैसे खाने पीने के लिए हो रहा हो। गुरुजी ने बहुत अच्छी व्यवस्था की थी खाने पीने की। और यहाँ पर मम्मी लोग देख रही थी जगह कि कहाँ किधर से निकल के जाएं, क्योंकि चारों तरफ लेटे हुए थे लोग। कोई ज़रूरत नहीं है उनको कि कहीं हमें बिस्तर मिल जाए, कहीं हमें चटाई मिल जाए। वो अपने में ही मस्त थे, बस अपना कंबल लेकर आए, वही बिछाया, वही ओढ़ा और लेट गए। हल्की हल्की सर्दी थी, ज़्यादा सर्दी नहीं थी। और बाबा चाहेंगे तो अगले बार भी जाएंगे, लेकिन इस बार क्या हुआ कि हमारा प्लान नहीं था जाने का, सडनली हम लोग गए और बुलाया बाबा ने तो हम गए। और ये देखो मम्मी चली जा रही हैं आगे, और मम्मी को तो बिल्कुल टेंशन नहीं थी घर की। उन्होंने बोला कि बस अब हम यहाँ आ गए ना, हमें कोई टेंशन नहीं है, अब बाबा देखेंगे जो देखना है उनको, जो करना है। और लाइट की वजह से ना कैमरा की क्वालिटी देखो, मेरे भैया का मोबाइल है तो क्वालिटी आप देख सकते हैं कैसी क्वालिटी है, थोड़ा सा माफ़ी चाहेंगे। और ये देखो कितना अच्छे से सजाया ना गुरुजी का, और इतनी अच्छी व्यवस्था थी ना। और यहाँ पर ना खाने पीने को लेकर रात के एक एक बजे तक खाना पीना चल रहा था। ऐसा नहीं है कि 9 बजे या 10 बजे बंद हो जा रहा था, लेकिन भीड़ इतनी थी, 10 लाख 12 लाख ऐसे लोग आ रहे थे। अब सोचो 3-4 लाख लोग अगर खाने की लाइन में लगे हुए हैं तो कहाँ से कहाँ से हम लाइन में लग पाएंगे, कहाँ से हमें इतनी जल्दी मिल पाएगा। 2-3 घंटे तो हमें देने ही पड़ेंगे जब खाना मिलेगा। और इतना मतलब इतनी ज़्यादा संख्या में हलवाई लोग काम कर रहे थे, इतनी ज़्यादा संख्या में लोग बर्तन धुल रहे थे, खाना परोस रहे थे, फिर भी भीड़ तो भीड़ होती है ना। अब पेट भर के तो खाएंगे ही जो खाएंगे, लेकिन कैसा बाबा की कृपा से सब अच्छा हो रहा था, सब कुछ अच्छा हो रहा था, किसी चीज़ की कमी नहीं थी। और देखिए ना कितना अच्छा है कि कुंभ होता है, बाबा की एक कथा होती है शिवरात्रि के समय, तो जो भी बेरोज़गार हैं उन लोगों की भी रोजी रोटी चलने लगती है। वो भी अपना पानी बेचते हैं, कोई बेलपत्र बेचता है, कोई फूल, जो जिसको हो पाता है वो बेचता है। और फिर ये सुबह की कथा थी, तो आप लोग देख सकते हैं कथा। इतने पीछे बैठे थे, इतने पीछे बैठे थे ना, सिर्फ और सिर्फ टीवी से ही देख सकते थे।
रामधारा देखा है आप लोगों ने? एक इतना बड़ा कलश होता है, उसमें एक टोंटी लगी होती है,
हम्म।
एक टोंटी लगी होती है, उसको रामधारा कहते हैं।
फिर दोस्तों ये दूसरे दिन का है, मतलब रात का ही है कथा होने के बाद, क्योंकि 2 दिन रुके थे ना इसकी वजह से। फ्रेंड्स मन तो था कि 7 दिन सुन लें, लेकिन नहीं हो पाया पॉसिबल। और उसके बाद आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर ना भीड़ ही भीड़ थी, बहुत ज़्यादा भीड़ थी। और 2025 में तो इससे भी अच्छा होगा। और, और भी जो भक्त हैं जो जागरूक नहीं हो पाए हैं, 2-4% लोग, वो भी जागरूक हो जाएंगे, बाबा की कृपा उनको भी पता चलेगी। और फिर देखिएगा कैसा मतलब महादेव महादेव, सिर्फ महादेव दिखेंगे, बाकी कोई नहीं दिखेगा। तो कहने का मतलब ये है कि हर एक के मुख में हर हर महादेव, हर हर महादेव, शिव श्री शिवाय नमस्तुभ्यम ही नाम होगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, ये जाने आने का जो मेन गेट से दरवाजे से है ना, वहाँ की ये जगह है। तो जैसे खाना कैसा लाइन में लगना था तो हम लोग लाइन में नहीं लग पाए थे, क्योंकि ना खाने के लिए बहुत बड़ी लाइन थी और मम्मी को ना गैस की तकलीफ़ होती है, उसकी वजह से वो उन्होंने नहीं कर पाया, लाइन में नहीं लग पाई। तो फिर बाहर से ही थाली ले ली थी और लाइन में लगना बहुत ही डिफ़िकल्ट है और जिनके छोटे छोटे बच्चे हैं वो भी थोड़ा सा परेशान होते हैं, क्योंकि आ, ऐसा तो नहीं है कि कोई दे दे, है ना, सभी भक्त बराबर हैं और सबको मिलना चाहिए। बाबा के दरबार में आके कोई बेईमानी नहीं करे तो ये अच्छा है, क्योंकि जब वो देखता है ना उसकी जब चोट लगती है तो बहुत दर्द होता है और उसके दरबार में जाके भी आपका मन साफ नहीं है तो फिर क्या ही फ़ायदा है। तो यहाँ पर कैसा सबको मिलना चाहिए, सबको मिल जाए, उसके बाद अगर बचे तो फिर खुद ले लो, नहीं बचे तो कोई बात नहीं, बाबा से बस ये बोलो कि बाबा सबका पेट भरा रहे, उसके बाद हमारा भी भरा रहे। तो यहीं पर आप लोग देख सकते हैं। फिर सोचा हमने कि कहाँ सोएं, तो सामने भोले बाबा रुद्राक्ष जो अभिषेक हो रहा था, मतलब महोत्सव हो रहा था वहाँ पर, और पीछे केदार जो शिला थी वो वहाँ पर ही बीच में बैठ गए। इधर भी भोले बाबा उधर भी भोले बाबा, बीच नैया में बैठ गए। अब रात भर वहीं काटनी थी क्योंकि कोई बाहर नहीं सोने को तैयार, वहीं जगह मिल रही वहीं बैठ जा रहे हैं। और वॉइस ओवर इसलिए करना पड़ रहा है फ्रेंड्स क्योंकि गाने बज रहे थे ना, इसकी वजह से हमारा ये यूट्यूब के खिलाफ है गाइडलाइंस के, आपको पता होगा, तो कॉपीराइट आ सकता है इसकी वजह से। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। I hope आपने एंजॉय किया होगा। अगर अच्छी लगी वीडियो तो ज़रूर से श्री शिवाय नमस्तुभ्यम लिखें। और जो सोचा नहीं था वो हो गया, कभी नहीं सोचा था कि हम रुद्राक्ष महोत्सव में जा पाएंगे और जो नहीं सोचा था वो हो गया। अब बाबा से यही बोलेंगे कि हम जो ना सोच पाएँ वो आप कर दो बस। सब भक्तों की जो मन की इच्छा है, मुराद है, जिस कामना के साथ भक्तगण आए आपके दरवाजे, आप उनकी ज़रूर से सुन लें और एक साल के अंदर उनका भी पत्र कथा में पहुंच जाए।